बढ़ते हैं खबरों की ओर। आजाद समाज पार्टी के भीम आर्मी चीफ चंद्र शेखर आज़ाद पुलिस सुरक्षा के बीच ग्वालियर पहुंचे, जहां वे स्थानीय समर्थकों से मुलाकात कर वापस मुरैना की ओर रवाना हो गए। इस दौरान उन्होंने गुर्जर नेता रामप्रीत पर एनएसए की कार्रवाई किए जाने पर नाराजगी जताई और पुलिस व्यवस्था पर भी सवाल उठाए। इस मौके पर चंद्रशेखर ने सरकार और प्रशासन पर आरोप लगाते हुए कहा कि जिन लोगों पर झूठे मुकदमे लगाकर घर तोड़ने तोड़ने की बात कर रही है, जनता उनको वोट की चोट देकर जवाब देने का काम करेगी।
देखिए, 25 तारीख में गुर्जर महाकुंभ हुआ और गुर्जर महाकुंभ के बाद ज्ञापन किस देते समय कुछ विवाद हुआ। अगर पुलिस ने सही व्यवस्था की होती उस भीड़ को संभालने के लिए तो मुझे लगता है कि इस तरह की घटना नहीं होती। जब कोई घटना होगी तो उसके कोई ना कोई कारण होते, बिना कारण के कोई घटना नहीं होती। लेकिन उसके बाद जो कार्रवाई हुई, कार्रवाई नहीं हुई, कार्रवाई के नाम पे दमन हुआ। हमारे जो आजाद समाज पार्टी भीम आर्मी से जुड़े हुए लोग थे, स्पेशली चाहे वो दलित समाज के थे या गुर्जर समाज के थे, उनको विशेषकर टारगेट किया। रामप्रीत, बिशंबर, मकरंद, हमारे प्रत्याशी दिमनी अनिल गुर्जर, और इस, इस बात को मैं स्पष्ट रूप से कह सकता हूं कि वहां नरेंद्र तोमर जी इस बात को जानते थे।